नमस्कार एंड वेलकम दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है class 11th के इस अगले लेक्चर में। और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार इंटरेस्टिंग चैप्टर की, जिसका नाम है the summer of the beautiful white horse. नाम थोड़ा सा बड़ा है पर डोंट वरी, चैप्टर आपके लिए आसान होने वाला है। हम बात करेंगे गर्मियों के मौसम में एक राइड की। राइड का मतलब है यहाँ पे सवारी। सवारी किसकी? एक बहुत ही खूबसूरत से सफ़ेद घोड़े की, सफ़ेद घोड़े की सवारी कौन करेगा? हमारा किरदार, हमारा किरदार जिसको मैं बोलूँगा आराम। इसका प्रोनाउंसिएशन आप आराम कर सकते हो, मैं आराम करने वाला हूँ, ठीक है जी। आराम मान के चलते हैं, स्पेलिंग आप याद रखिएगा ए आर ए एम, आराम। आराम अपनी कहानी आपको सुना रहा है, तो काफ़ी हद तक ये ऑटोबायोग्राफिकल है, तो मैं भी उसी भाषा में आपको बताऊंगा। मैं हूँ आराम, करीब करीब नौ साल का, और हम रहते हैं, हम मतलब मैं और मेरा पूरा कबीला अर्मेनिया का है। अर्मेनिया से हम लोग आए हैं, एक you can say जिसको बोलते हैं अप्रवासी, आपको पता है रिफ्यूजी, रिफ्यूजी होते हैं, बाहर से आते हैं, ठीक है जी। तो रिफ्यूजी से हम लोग शरणार्थी, सॉरी अप्रवासी नहीं, शरणार्थी बोलते हैं, शरणार्थी हैं। कैलिफोर्निया की एक वैली में हम लोग रहते हैं, ठीक है जी। और हम लोग अर्मेनियन हैं। मैं हूँ अरम, नौ साल का, कबीला है हमारा। हम लोग रात को सो रहे हैं, जिस दिन की ये कहानी है, हम लोग सब सो रहे थे। अचानक से सुबह के चार बजे एक मेरी विंडो पे आवाज़ आती है, टक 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 टक। मेरी नींद खुलती है, मैं देखता हूँ अरे ये तो मेरा भाई मुराद है। तो मेरा एक कज़िन भाई है। तो ये मैंने आपको बताया, कहानी सुना रहा है, स्पीकर है, विंडो पे है मुराद भाई अपना, करीब करीब तेरह साल की उम्र है, और मेरा भाई मुझे बुला रहा है, पता नहीं क्यों, कज़िन है, चचेरा भाई है, इसका अलग घर है। सुबह सुबह मेरे घर पे आ गया, मैंने देखा तो मुझे लग रहा मैं सपना देख रहा हूँ, सामने मुराद सफ़ेद घोड़े पे बैठा हुआ, क्या शानदार सफ़ेद घोड़ा है, और हमारे पास तो है नहीं, अफोर्ड हम कर नहीं सकते। ऊपर से सुबह के चार बजे गर्मियाँ हैं इसलिए थोड़ी बहुत रोशनी थी, तो इतनी रोशनी थी कि मुझे ये तो एहसास हो गया कि यार मैं सपना नहीं देख रहा। मुराद भी यही बोलता है जल्दी से आजा अगर घोड़े पे घूमना है तो। तो मैं भागा, गर्मी थी, सीधा अपने कपड़े पहने जो गर्मी बाहर जाने के हिसाब से पहनने होते हैं, और फिर मैं आ गया बाहर, ठीक है। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था यार क्या चक्कर है, ये घोड़ा तो हम अफोर्ड कर नहीं सकते, हम तो बहुत गरीब लोग हैं, इतने गरीब लोग हैं कि हमें पता ही नहीं है कि हमारा सोर्स ऑफ अर्निंग क्या है। जुगाड़ कर करके खाते हैं, हमारे बड़े भी नहीं कह सकते कि कोई फिक्स्ड हमारा सोर्स ऑफ अर्निंग है। बाहर से आए हुए हैं, पता ही नहीं चलता रात को खाना मिलेगा नहीं मिलेगा। ऐसे में घोड़े, मुझे अपना जब बचपन याद आता है तो मुझे घोड़े याद आते हैं कि घोड़े हुआ करते थे। और मैं जब अपनी इच्छाओं की बात करूँ तो मेरे दिल में एक बहुत दबी हुई इच्छा है घोड़े पे सवारी करना। बहुत लोगों की इच्छा नहीं होती कि यार आईफोन चलाऊंगा, फेमस बनूंगा, काला कोट पहनूंगा, ऐसे ही आराम यानी मेरी इच्छा है कि भाई मैं घुड़सवारी करूंगा। तो जब इतना अच्छा मौका आया तो फिर कैसे जाने देता, ठीक है मैं चला गया। मेरे भाई ने कहा चल घुड़सवारी करें। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि कहीं चोरी तो नहीं किया, क्योंकि हम हैं भाई साहब गैरोग्लिनियन फैमिली के, गैरो घ लेनियन फैमिली के पिछले 11 सदियों से, यानी 1100 सालों से हमारे खानदान की इज्जत है कि हमने कहीं बेईमानी नहीं की, बिल्कुल बेईमानी नहीं की, हमने किसी का फ़ायदा तक नहीं उठाया, चोरी करना तो बहुत दूर की बात। समझ में नहीं आ रहा, ऐसा तो नहीं कि मुराद ने हमारे खानदान का नाम डुबो दिया, घोड़े की चोरी कर ली, समझ में नहीं आ रहा। एक तरफ घोड़ा आकर्षित कर रहा था, उसका ह्यूमर, उसका एक्साइटमेंट मुझे बुला रहा था, और एक तरफ मन में डर लग रहा था कहीं मेरे खानदान की इज्जत खत्म तो नहीं हो गई। सब कुछ कश्मकश थी। इतने में मुराद बोलता है चल भाई घूमने नहीं चलना क्या, सुबह के 4 बजे हैं, जल्दी चल वापस भी आना है। और मैं बैठ जाता हूँ और हम लोग निकल पड़ते हैं बाहर। उस समय जो टाउन था उसके हम आउटस्कर्ट्स पे रहा करते थे। आउटस्कर्ट्स मतलब होता है पेरीफेरी, बाहर का एरिया, बाहरी क्षेत्र। जैसे आपका भी शहर होगा तो ये बाहर के इलाके होते हैं ना, इसको बोलते हैं पेरीफेरी, आउटस्कर्ट्स। यहाँ हम रहा करते थे। कुछ यहाँ पे यार्ड थे जहाँ पे मतलब you can say बाग थे, अलग-अलग, अ, ऑलिव के, अलग-अलग फ्रूट्स के बाग हुआ करते थे, अंगूर उगाया करता था, अलग-अलग यार्ड हुआ करते थे। हम यहाँ चले गए। बहुत सारे, अ, इरिगेशन डिचेस थे। डिचेस मतलब गड्ढे, गड्ढे जहाँ पे पानी जमा होता है, नालियाँ होती है, नहर होती है, खेतों में पानी जाता है, ये सब एरिया था। हम लोगों ने बहुत घुड़सवारी की। मेरा जो भाई है वो पागलों की तरह चिल्लाने लग गया, ठीक है, वो बेसिकली गा नहीं रहा था, वो चिल्ला रहा था। एक होता है नॉर्मल सुर में गाना, देखा आपने घोड़े के साथ गाना गाते हैं लोग, वो गा नहीं रहा, पागलों की तरह आ, आ, ऐसे करके एक्साइटमेंट में जोर जोर से चिल्ला रहा है पागलों की तरह। घोड़ा तो वो चला रहा था, मैं तो खाली बैठा ही हुआ था। तो मुझे याद आया कि यार सच में मतलब मेरे अलावा सब इसको पागल समझते हैं। तो आराम के अलावा सब लोग यही मानते थे कि मुराद वैसे भी थोड़ा क्रैक है, ठीक है जी, अपने चाचा की तरह। तो इनके क्या है, चाचा है, इन दोनों के एक चाचा हैं ये खुसरो। ये भाई साहब हमारे थोड़े से साइको है, क्रैक है, you can say crack है, थोड़े से साइको है। इतने साइको हैं, इतने साइको हैं कि हर बात पे एक ही डायलॉग मारते हैं, it is no harm, it is no harm. ध्यान देना, it is no harm. जब देखो it is no harm, it is no harm, it is no harm, तो मुझे उन्हीं की याद आ रही थी, क्योंकि ये इतने साइको हैं कि एक बार है ना ये मूछें ट्रिम करवा रहे थे, तो काफ़ी बड़ी बड़ी मूछें थी, मतलब इस पूरी वादी में इनसे बड़ी मूछें किसी की है ही नहीं। मूछें ट्रिम करवा रहे हैं आराम से बैठ के। इनका बेटा 8 ब्लॉक पार करते हुए, ब्लॉक मतलब एक यूनिट है, आप कह सकते हो एक एरिया, 8 ब्लॉक पार करते हुए इनका बेटा भाग के आता है और कहता है पापा आग लग गई, आग लग गई, ठीक है, it is no harm, it is no harm. वो कहता है पापा अपने घर में लग गई, कहता है ठीक है लगने दे, it is no harm, it is no harm. घर में आग लग गई, वो, वो कह रहा है ट्रिम कर, चल दो ट्रिम कर। इतने साइको हैं। लेकिन खुसरोवे जो हैं वो भले साइको हैं, ज़ोराब यानी मुराद के पिताजी वो साइको नहीं है, not a psycho. तो असर जो है मुराद में वो पिताजी का नहीं आया, पिताजी जैसा नहीं बना, क्योंकि वो खानदान में क्या होता है आदतें पड़ जाती है। आपने कई बार देखा होगा बेटा पिता पे नहीं जाता, उसमें दादाजी के लक्षण होते हैं, चाचा जी के लक्षण होते हैं, खानदान के लक्षण होते हैं, ठीक है जी। तो ऐसा ही हुआ। तो उसमें खानदान के लक्षण ये थे, पागलपन इसके चाचा जी जैसा, मुझे ये बात याद आ रही। थोड़ी देर बाद वो कहता है कि चल मुझे अकेले राइड करना है उधर तू। फिर मैंने उससे पूछा मुझे भी राइड करने देगा ना? तो उसने बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कहा देखो I have a way with horses. ये बार बार डायलॉग आएगा, I have a way with. I have a way का मतलब होता है मेरे पास एक, एक बॉन्डिंग है। I have a way with horses. देख मैं तो भाई घोड़े को मना लेता हूँ, ठीक है जी। वो बहुत एक्सपर्ट था, घोड़ों में बहुत एक्सपर्ट था, बहुत शौक था मुराद को, बस पैसा नहीं था। तो कहता है देख मैं तो भाई घोड़ा चला लूंगा, घोड़े ने तेरे को चलने दिया, घोड़े ने सवारी करने दी तो ठीक, नहीं तो तू जान, अभी तो मैं चलाऊंगा उधर, ठीक है। मैं यानी आराम उतर गया। और भाई साहब मुराद ने क्या घोड़ा चलाया, सीधा जो होता है ना, आपने देखा होगा पैर पटकते हैं, पैर पटके घोड़े के मसल्स पे मारा और घोड़ा चालू, जैसे बाइक चालू होती है ऐसे ही घोड़ा भी एकदम जंप मारता है और सीधा स्टार्ट कर देता है। तो मस्त खेतों से होते हुए, जहाँ पे डिचेस है, जहाँ से पानी जा रहा है खेतों में, वहाँ होते हुए मस्त पानी उड़ाते हुए थोड़ी देर बाद भाई साहब आते हैं वापस, पूरे गीले हो चुके हैं, घोड़ा भी और मुराद भी पूरे गीले हो चुके हैं, ठीक है जी, आराम से। अब मैंने कहा मेरी बारी, वो कहता है ठीक है भाई तू जान, बिठा दिया उसने मुझे। मेरी उम्र क्या नौ साल आता था नहीं, तो मैंने भी कॉपी करने की कोशिश की, मैंने भी लात मारी, कुछ हुआ ही नहीं, फिर लात मारी, फिर कुछ हुआ ही नहीं। मुराद भड़क गया, अबे देर हो रही, सब लोग जग जाएंगे, अपना घोड़ा थोड़ा ना किसी और का है, चल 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 जल्दी कर जल्दी कर। तो मैंने एक और बार लात मारी, इस बार लात काम करी, घोड़ा उचका और चालू हो गया। बट मुझे तो घोड़ा कंट्रोल करना आता था नहीं, तो इस बार वो मुझे भगाते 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 ग्रेप वाइन के खेत में ले गया। उसमें ऐसे डंडा लगा हुआ था, एक डंडा, फिर दूसरा डंडा, तीसरा डंडा, और यहाँ से लेके अंगूर की बेल पूरी उग रही थी। ऐसे करीब करीब नौ स्ट्रक्चर्स पार हुए, कट कट, जैसे रेस में देखा ना घोड़ा पार करता है भागते हुए, कट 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 कट, और नौ स्ट्रक्चर पार करा। मेरी तो हालत खराब हो चुकी थी तब तक घोड़े पे बैठे बैठे। उसके बाद घोड़े ने मुझे पटक दिया और भग गया, पता नहीं कहाँ गया घोड़ा। भागते हुए मुराद आता है, मुझे तुम्हारी चिंता नहीं है, घोड़ा ढूंढना है, चल तू उधर जा मैं इधर जाता हूँ। तो रोड था नीचे की तरफ, तो मुराद रोड की तरफ भागता है, मैं खेतों की तरफ भागता हूँ। करीब आधा घंटा लग गया। मुराद वापस लेके आया घोड़े को, ठीक है जी। अब हमने थोड़ा बातचीत की घोड़े के बारे में, तो मैंने उससे पूछा कि क्या चक्कर है घोड़े का, बताओ चोरी तो नहीं किया? वो कहता नहीं चोरी नहीं किया, ठीक है। तो पहली बार वो कहता है नहीं देख कुछ दिन हो गए मेरे को, तो मैं कुछ दिनों से रोज़ सुबह जा रहा हूँ घोड़ा चलाना, ये घोड़ा चलाने के लिए, घुड़सवारी करने, और मुझे तुम्हारी भी याद आई कि तुम्हारा बहुत मन है ना, तो मैंने कहा चल तुमको मौका दे देते हैं, ठीक है। वो कहता है ठीक है तो तुम कैसे चला लेते हो, मुझे क्यों नहीं आता चलाना? वो कहता है भाई तू छोटा है अभी, तू जब तेरह साल का हो जाएगा तो तेरे को भी आ जाएगा, तू तो जरा सा लड़का है अभी, तेरे को क्या समझ में आएगा घोड़ा कैसे चलाना है, ठीक है जी। फिर फाइनली हम लोगों ने क्या किया, एक, अ, किसान थे, उन किसान का एक खेत हुआ करता था जो काफ़ी अब खाली है, ज़्यादा कोई आता जाता नहीं है। एक ज़माने में बहुत अच्छी खेती होती थी वहाँ पे, अब कोई नहीं आता। तो हमने उस खेत में घोड़े को छुपा दिया और हम घर पे चले आए। तो सुबह घुड़सवारी करके ये आराम, मतलब मैं आ गया और मैंने उस दिन बहुत अच्छे से नाश्ता किया, बहुत दिल खुश था भाई, और बहुत सालों से इच्छा थी घुड़सवारी की आज करने को, गिरा तो क्या हुआ, करी तो ना, बहुत मस्त मैंने नाश्ता किया। उसी दोपहर आए हमारे चाचा जी, वही वाले थोड़े सन की, खुसरोव, खुसरोव आए तो पार्लर, पार्लर मतलब होता है घर की वो जगह जहाँ पे थोड़ा आराम से बैठते हैं, खटिया वटिया डाल के भाई आराम से स्मोकिंग करते हैं, ठीक है जी, और खाते रहते हैं ये तंबाकू पान वगैरह। तो चाचा जी बैठे हुए थे, मेरी मॉम ने उनको कॉफ़ी वगैरह दी, तो ठीक है वो कॉफ़ी पी रहे थे, स्मोक कर रहे थे। उसी समय एक किसान आते हैं उनसे मिलने, ये जॉन बायरो। जॉन बायरो हमारे पिताजी के थोड़े करीब हैं, पिताजी के और खुसरोव के, बेसिकली पिताजी के नहीं, अंकल खुसरोव के बड़े करीब हैं, मिलने आते हैं, ठीक है जी। ये वैसे अजायरन है, इनकी जो कम्युनिटी है वो अजायरन है, अर्मेनियन नहीं है, पर दोस्त नहीं थे ज़्यादा, तो इन्होंने भी अर्मेनियन सीख ली हमारे साथ रहने के लिए दोस्ती में, ठीक है। आते हैं, वो बताते हैं जॉन बारो यार बहुत बड़ा परेशान हूँ। खुसरो मैंने कहा ना कुछ नहीं, वो हमेशा यही बोलते हैं, ठीक है मिट्टी डालो, मिट्टी पाओ भाई, मिट्टी पाओ, it is no harm, it is no harm, ठीक है जी। तो होता क्या, बताते हैं यार घोड़ा नहीं मिल रहा, वो कहता है ठीक है इसमें क्या है, इट इज़ नो हार्म, वो कहते हैं और फिर दस किलोमीटर चलाऊं मैं इस घोड़े के लिए, दस मील, सॉरी किलोमीटर नहीं मील, एक मील में करीब करीब वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर करीब होता है, तो दस मील में चलाऊं। कहता है अबे पैर है ना तेरे पे अपने, काय को घोड़े की चिंता कर रहा है, जाने दे घोड़े को, it is no harm, it is no harm. अब बायरो नहीं मानता, बायरो कहता है देख भाई तुम रहते हो शहर के एरिए में, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है, मेरे शरीर के बारे में सोच, शरीर नहीं सरी, सरी मतलब गांव, यार गांव के बारे में सोच, वहां घोड़े के बिना कैसे काम चलेगा। और इतना ही नहीं, मैंने साठ डॉलर खर्च किए थे इस घोड़े पे। वो कहता है छी पैसे की बात कर दी ना तूने, थू थूकता हूं मैं पैसे पे, छी, और वह ऐसे करके भग जाते हैं। जॉन बैरो बैठा रह जाता है, जॉन बैरो ठीक है जी। आ, मेरी जो माँ है, आराम कहता है, मेरी जो माँ है उन्होंने बताया जॉन बैरो को, देखो वो थोड़े बुजुर्ग आदमी टाइप हैं और थोड़ा गुस्से में रहते हैं, परेशान हैं, घर की याद आती है उनको, घर मतलब अपने वतन की याद आती है जहाँ से ये लोग आए हुए हैं, ठीक है। किसको याद नहीं आता यार, रिफ्यूजीज अगर आप देखोगे, रिफ्यूजीज को बड़ा याद आता है हम कहाँ से आए थे, ठीक है। ट्वेल्थ में भी ऐसा ही एक चैप्टर आप पढ़ोगे रिफ्यूजीज के बारे में, तो यहाँ पे भी ऐसा ही होता है, ठीक है जी। तो फिर क्या करें, अब जॉन बैरो भी चले जाते हैं और मेरा दिमाग ख़राब तो और मतलब इनका सफ़ेद घोड़ा था जो सुबह हम चला के आए, ठीक है जी। अब मैं सीधा भागा इसके पास, मोराद के पास। मोराद बैठा हुआ था। एक बर्ड होता है जिसको बोलते हैं रॉबिन, जैसे इंडिया में होता है नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अंग्रेजों क्या होता है रेड ब्रेस्ट, रेड है ब्रेस्ट जिसका, ब्रेस्ट मतलब यहाँ पे आ, सीना या गला पक्षी का, पक्षी जरा सा है उसका क्या सीना क्या गला आप मेजर करोगे, तो बेसिकली रेड ब्रेस्ट बर्ड होता है, उसको रॉबिन भी बोलते हैं। पंख उसका जख्मी था थोड़ा सा, तो मोराद बैठ के उसका पंख रिपेयर कर रहा है, थोड़ा सा उसको मरहम लगा रहा है, जो भी ठीक कर रहा है बेसिकली, वो सहला रहा है उसको, ठीक है जी। मैं पहुंचता हूँ, बात करता हूँ उससे, तो बताता हूँ कि भाई जॉन बायरो आए थे, वो कह रहे थे उनका घोड़ा है यार, अब देख भाई वो घोड़ा मांगेंगे दे मत दियो। ये खड़ा हो जाता है, ठीक है जी, पक्षी को छोड़ देता है, पक्षी ऐसे गिरते पड़ते उड़ जाता है आखिर।
तो मैं बताता हूँ, अपनी बात को कंटिन्यू करता हूँ कि देख भाई दे मत दियो घोड़ा, पहले ही बोल रहा हूँ मैं, जब तक मैं ना सीखूँ। वो बोलता है मुराद, अबे तेरे को सीखने में तो एक साल लग जाएगा, क्या एक साल के लिए हम घोड़ा रखेंगे? हमारा 1100 साल की इज्जत क्या खराब करेंगे हम, झूठे बनेंगे हम? नहीं। वो कहता है अरे तो क्या करें, चल एक काम करते हैं, छः महीने देखते हैं, छः महीने से ऊपर नहीं रखेंगे, छः महीने में तो वापस करना ही है। वो कहता है ठीक है कोई बात नहीं। तो ये सिलसिला जारी रहता है। रोज़ सुबह करीब करीब चार बजे मैं रेडी होता हूँ, मुराद आता है, हम दोनों ही टाउन के आउटस्कर्ट्स में जाते हैं, मस्त खेतों में डिचेस में घोड़ा चलाते हैं। घोड़ा कभी मुझे चलाने देता है, कभी मुझे गिरा देता है। तो एक दिन ऐसा ही हुआ, यही सिलसिला चल रहा था, मेरी बारी थी, मैं अकेले घोड़सवारी कर रहा था, टकबक टकबक टकबक, और घोड़ा सीधा रोड की तरफ निकल लिया। और रोड की तरफ निकलते हुए वो निकला जॉन बायरो के करीब से। यहाँ पंगा हो गया, जॉन बायरो की नज़र पड़ी, वो मिलते हैं, अरे बेटा तुम तो खुसरोव के भतीजे हो ना, ठीक है जी। वो ऐसे निकल जाता है। तो ये भी आता है, मुराद भी आ गया। मुराद ने कहा I have a way with farmers, मैं देख लूंगा, I have a way with farmers, मैं देख लूंगा, फार्मर्स से बात करता हूँ। मुराद कहता है हाँ जी हाँ जी ठीक है, वो जो भी अपन में फॉर्मेलिटी होती है, वो बोलता है अरे वाह क्या घोड़ा है तुम्हारा। तो ये घोड़े को पकड़ के चेक करने लगता है। वो कहता है अरे ये घोड़ा तो पता है सेम मेरे घोड़े जैसा है, अगर तुम, अगर तुम घैरगोलेनियन फैमिली के नहीं होते और मुझे तुम पे यकीन नहीं होता कि तुम घैरगोलेनियन फैमिली के हो, 1100 साल से जिसकी इज्जत है, जो कभी झूठ नहीं बोलते, तो पक्का मैं यह कहता कि ये घोड़ा मेरा है। और जब तुम कह रहे हो ये तुम्हारा घोड़ा है, इसने मुराद ने झूठा नाम बता दिया my heart, ठीक है, अर्मेनियन भाषा में बोल दिया my heart इसका नाम है, ये मेरा घोड़ा है। तो उन्होंने कहा हाँ तुम्हारा होगा, वैसे तो ये मेरा लग रहा है, एक एक दांत मैं देख के कह सकता हूँ, टूथ टू टूथ ये मेरा है, बट तुम इस खानदान के हो यार, तुम झूठ नहीं बोल सकते, मुझे यकीन है, तुम मेरे दोस्त के भतीजे हो तुम दोनों, तुम झूठ बोलोगे चांस ही नहीं है, कोई बात नहीं, तुम यही होगा। चला जाता है। इन दोनों को थोड़ा गिल्ट फील होता है, कहते हैं क्या करा जाए भाई यार, खानदान की इज्जत का सवाल है, क्या किया जाए, चल रखे आते हैं वापस, ठीक है। अब वो कहता है आराम की, अरे मतलब मैं कहता हूँ आराम कैसे रखे हैं, कुत्ते होंगे वहां पे। मुराद वही बोलता है I have a with dogs, I have a way with dogs, मैं देख लूंगा। सही में ऐसा हुआ, हम लोग जब गए चुपचाप रखने, कुत्तों ने कुछ नहीं किया, कुत्ते कुछ नहीं करते, चुपचाप फॉलो करते हैं। हमने वहां घोड़ा चुपचाप रख दिया उसके घर में जॉन बायरो के, और वापस आ गए, कुछ भी नहीं हुआ। कुछ दिन बाद दोपहर को जॉन बायरो आते हैं, खुसरोव हमारे घर में बैठे हुए थे, ठीक है जी, और जो अंकल बायरो, जो जॉन बायरो है वो आते हैं और बताते हैं मुझे घोड़ा मिल गया। खुसरोव वही बोलते हैं हाँ तो ठीक है ना, it is no harm, it is no harm, कोई दिक्कत नहीं है, it is no harm. और इस तरीके से it is no harm करते हुए आपको ये चैप्टर समझ में आ जाता है। तो बताइए अगर कोई भी डाउट हो, अगर आपका कोई भी फीडबैक है तो आप ज़रूर उसे कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो पसंद आई, अगर ज़रा सी भी पसंद आई, ज़रा सा भी समझ में आया तो ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें अपने क्लासमेट्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ, एंड फाइनली।